नमस्कार, हेरिटेज दर्पण गाथा राजस्थान में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं पूजा सिंह। दर्शकों, बोराज का गढ़, बोराज का किला राजस्थान की शान है, राजपूतों की शान है। ये किला हम आपको बता दें कुमावतों ने बनाया था, जो आज भी बहुत बड़े शिल्पकार हैं और पहले भी अव्वल दर्जे के शिल्पकार थे। चलिए चर्चा करते हैं। हमारे साथ है जितेंद्र सिंह जी शेखावत, वरिष्ठ पत्रकार है, इतिहास के गाथा भी है। सर, ये बोराज का किला से ये कुमावतों का संबंध और इतने बड़े शिल्पकार होने का जो आप बोल रहे हैं, पुष्टि कर रहे हैं, इसके पीछे क्या कारण है?
बोराज का मजबूत किला मैला और JOBNER के बीच में है। खंगारोत राजपूतों की ये शान है और देखा जाए तो ये राजस्थान की शान है। ऊंचाई पर बने किले की भव्यता बोराज की शान में चार चांद लगाती है। मीलों दूर से दिखने वाले बोराज के किले की जागीर के गांवों की खेती में जमीन बहुत उपजाऊ, पानी बहुत था, बहुत अच्छी फसलें हुआ करती थी। यहाँ पर कुमावत समाज बहुत है। आसपास के गांवों में कुमावतों का बाहुल्य है। इस किले का निर्माण इन्हीं कुमावतों ने आज के सवा चार सौ साल पहले करीब किया था। इलाके के कुमावतों की अद्वितीय शिल्प कला के बारे में आज पूरी दुनिया जानती है। हवा महल हो चाहे जयपुर का सिटी पैलेस या फिर रामनिवास बाग का अल्बर्ट हॉल, कुमावतों ने इन चीज़ों को बनाया था और अद्वितीय शिल्प जिसे पूरी दुनिया देखने के लिए आती है, ये कुमावत कारीगरों की कारीगरी का कमाल था। कुमावतों की चित्रकारी, चंदन, कांच आदि की कारीगरी में इनकी आदिकाल से कारीगरी बड़ी बेमिसाल है। इस इलाके में मारवाल, कारगवाल, अनावड़िया, देवतवाल, सिंगाटिया, राहोरिया, माचीवाल, छापोलिया, मामोडिया, बालोदिया, खोरानिया, सरोनिया, बबेरवाल, मनेठिया, किरोड़ीवाल, बड़ीवाल आदि गोत्र के कुमावत हैं। कुमावतों को सवा चार साल पहले बोराज का किला बनाने के लिए दूर दूर से लाया गया था। बोराज किले की मजबूती के बारे में समाज सेवी सुनील कुमावत और ढूंढाड़ परिषद के अध्यक्ष विजय पाल कुमावत बातचीत में बताते हैं कि पहले किलों का निर्माण या मकानों का निर्माण आज हज़ारों साल बाद में भी क्यों टिका हुआ है? आज सीमेंट और कंक्रीट के जो मकान बनते हैं, वो ज़्यादा दिन नहीं चल पाते। कहीं न कहीं उनमें पानी का रिसाव हो जाता है, लेकिन कुमावत कारीगरों की बनाए हुए गढ़ और किले, हवेलियाँ और महल आज भी मजबूत खड़े हुए हैं। इसका कारण यह है कि चूना और खोर को अलग अलग पकाकर गोल घरट में बारीक पिसाई करते थे। मेथी और गुड़ इसमें डाला जाता था, जिसे चूने की पकड़ सीमेंट से ज़्यादा हो जाती थी। वर्षा की मार भी का भी किले पर कोई असर नहीं पड़ता था। कारण यह कि बोराज का किला सवा चार सौ साल बाद के बाद भी आज मजबूत और आकर्षक है और दूर से दिखाई पड़ता है। आज भी मजबूत ऐसे किले, कुचामन का किला कुमावतों ने बनाया। शेखावाटी के अधिकांश किले हैं जिनका निर्माण कुमावतों ने किया। वीरता का बखान करने वाली पुस्तक जोरावर रासों में बोराज के किले को बंका घर बंकागढ़ का सम्मान देते हुए प्रशंसा की है। बोराज के खंगारोत कछवाहा राजपूतों की वीरता के कारण ही जयगढ़, नाहरगढ़ और हथनोई किले की इनको चाबी दी गई थी। इतिहासकार राघवेंद्र सिंह मनोहर के मुताबिक राव खंगार और उनके पिता जगमाल कछवाहा पंद्रह में अलानोत से युद्ध किया था, जिसमें राव खंगार के तीन भाई सिंहदेव उर्फ सिंगा, जय सिंह उर्फ जैसा और सारंग देव के सिर कटे थे। इन वीरों के चबूत, इन वीरों के बारे में चबूतरे पर बोराज में इनके चबूतरे बने हुए हैं बोराज में, जिन पर पूजा होती है इनकी। इस युद्ध में सफलता के बाद राव खंगार और उस खंगार और उसके पिता जगमाल ने बोराज के अलावा कालख जोबनेर व नारायण आदि पर शासन कायम किया था। किले के एक शिलालेख में लिखा है कि आमेर नरेश पृथ्वीराज के पोते और जगमाल के बेटे राव खंगार विक्रम संवत 1640 के मांडल युद्ध में काम आए थे। खंगारोत वंश के पुरुष जगमाल कछवाहा के अलावा नारायण दास, बाघ सिंह, भोजराज आदि ने आदि भूमिदान बहुत करते थे।